पुरते आगे और बात करते हैं राची में कच्रा डंप करने के लिए चंट्री में गाड़ियों की लंबी कतार लगी है कच्रा मिनी ट्रांसफर स्टेशन में कच्रा भर गया है जिसे खाली करने के लिए वहान है कच्रा डम करने के लिए 100 से ज़्यादा वाहन कतार में खड़े है जिसे वाटू में कच्रा उठाने का काम परभावित हो रहा है बता दे कि निगम कच्रा मिनी स्टेशन से कच्रा उठा कर जीरी में डम करता है कच्रा डंप करने के लिए 100 से जादा गारियां खड़ी है और इस वज़ा से वाड़ों में कच्रा उठाओ का काम परभावित हो गया है कि अपकी बड़ी खवर दिखा रहे हम और कहीं न कहीं से शहर में साफ सफाई को लेकर परभावित जो काम है वो हो सकता यह कतार बद तरीके से गारियां जो कच्रा उठाने वाली गारियां हैं कच्रा डंप करने के लिए खड़ी हैं आपको तस्वीर हम दिखा रहें हैं सौ से जादा यह गारियां खड़ी है कच्रा डंप करने के लिए तो इससे वाड़ों में कच्रा उठाने का काम पर भावित हो गया है तस्वीर है आपको एक्सकुली सुभम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं सौ से जादा गारियां कतार बद तरीके से खड़ी हैं तो वाड़ों में कच्रा उठाने का काम कहीं न कहीं से पर भावित हो गया अग्वाफिस जानकारी आपको दे दे राची में कच्रा डंप करने के लिए चट्री में गारियों की लंबी कतार लग गई है कच्रा मिनी ट्रांसफर स्टेशन में कच्रा भर गया है जिसे खाली करने के लिए वाहन नहीं है कच्रा डम करने के लिए 100 से ज़्यादा वाहन कतार में खड़े है जिससे वाड़ो में कच्रा उठाने का काम परभावित हो रहा है निगम कच्रा मिनी स्टेशन से कच्रा उठाकर जीरी में डम करता है और ये डम करने के लिए कच्रा गाडियां कतारबत तरीके से खड़ी हैं सौ से जादा की संख्या में गाडियों की संख्या है जो कच्रा डम करने के लिए खड़ी है इससे कहीं न कहीं वाडो में कच्रा उठाने के जो काम है वो परभावित हुआ है चडरी में कच्रा वाहनों की लंबी कतार आप देख सकते हैं तस्वीरे कच्रा डम करने के लिए इन गाड़ियों का इस्तमाल किया जाता है वाडो में निगम शेत्र में लेकिन चडरी में सौ से ज़्यादा की संख्या में कच्रा डम करने के लिए ये गाड़ियां कतार बद्ध होके खड़ी है निश्चे तोर पर इसका प्रभाव भी पढ़ सकता है साफ सफाई प्रभावित हो सकता है सौ के आसपास इन गाड़ियों की संख्या जो कच्रा डम करने चडरी पहुंची है सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन निउस लवन भारत सच है तो दिखेगा